नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पंजाब हरियाणा के शंभू और खनौरी बॉर्डर पर चल रहे किसान आंदोलन का आज दसवां दिन है। किसानों ने दिल्ली कूच करने का प्लान फिलहाल दो दिन के लिए टाल दिया है। किसानों ने खनौरी बॉर्डर पर युवा किसान शुभकरण सिंह की मौत और तनावपूर्ण हालात के बाद ये फैसला लिया है। किसान मजदूर मोर्चा के कोऑर्डिनेटर सरवण सिंह पंधेर ने कहा कि दो दिन हम रणनीति बनाएँगे, 23 फरवरी को अगला फैसला लिया जाएगा। पंधेर ने पुलिस फायरिंग का फोटो जारी कर कहा, शुभकरण सिंह 23 साल, गाँव बलौ, जिला भटिंडा की मौत हो चुकी है। ऑन the spot जो सिर पर गोली लगी थी उसकी तस्वीर साझा कर रहा हूं। इसके साथ ही सीधी फायरिंग होती दिख रही है, जिसकी तस्वीर भी साझा कर रहा हूं। सीधी एसएलआर के साथ फायरिंग की जा रही है। वहीं हरियाणा में भारतीय किसान यूनियन ने आज दोपहर 12 से 2 बजे तक रोड जाम करने का ऐलान किया है। इसके अलावा किसान नेता खनौरी बॉर्डर जाकर शुभकरण सिंह की मौत के मामले में वहाँ डटे किसानों से जानकारी लेंगे। किसान नेताओं ने कल दिल्ली कूच का ऐलान किया था। पुलिस ने लगातार आँसू गैस के गोले दागे, जिससे किसान हरियाणा में एंट्री नहीं कर सके। शाम होते होते शंभू और खनौरी बॉर्डर पर हालात तनावपूर्ण बन गए। शंभू बॉर्डर पर आँसू गैस के धुएँ से किसान नेता सरवण सिंह पंधेर और जगजीत सिंह डल्लेवाल की तबीयत बिगड़ गई। डल्लेवाल को रात को ही पटियाला के राजेंद्रा अस्पताल में भर्ती कराया गया।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।